नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का वेलकम एंड स्वागत है। कल की वीडियो से ही कई सवाल आपके आज के पेपर में सीधा सीधा दिख गए। काफी हमने कहा था कल का वीडियो आप लोगों को पूरा वॉच करना चाहिए। तीन चार अंक का वीडियो में तीन चार अंक के प्रश्न तो आज ही दिख गए। चलिए आज के पहले प्रश्न देखते हैं बिना समय गवाए। वीडियो को शेयर नहीं किया तो कर दीजिए, लाइक नहीं किया तो कर दीजिएगा। चैनल पर नए मेहमान है तो सब्सक्राइब वाला बटन दिख रहा होगा, जाके सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए आज के प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न वाराणसी से जुड़ा हुआ आया था, यानी बनारस से जुड़ी हुई वहां की जो कलाकारी होती है उससे जुड़ा हुआ प्रश्न पूछा गया था। दूसरा प्रश्न पूछा गया था जो बच्चे होते हैं किस उम्र में सिंबल का प्रयोग करना शुरू कर देते हैं, यानी सिंबॉलिक थॉट की बात कर रहा था। ये वेन हिले से जुड़ा हुआ प्रश्न था जो कि आपका यहाँ पे दिखा है। यहीं पे मोर से जुड़ा हुआ प्रश्न भी आज के पेपर में आपको दिखा जो कि काफी इंपॉर्टेंट है, तो मोर को पढ़ के जाइएगा। मोर एक, एक तो मोर के बारे में काफी क्वेश्चन पिछले वर्ष भी आए थे और इस वर्ष पहली बार आज रखा हुआ था, तो मोर को भी पढ़ के जाइएगा। कोहलबर्ग के नैतिक विकास का सिद्धांत आज के पेपर में दिख गया, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उनके जितनी भी स्टेज हैं सभी की सभी पढ़ के जाइएगा, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाली हैं। दक्षिण भारत के जो किले हैं यहाँ पे गलत लिखा है, यहाँ पर मेलों के बारे में होगा, ये टाइपिंग मिस्टेक है। तो दक्षिण भारत में जो मेले लगते हैं ध्यान रखिएगा, वहां पे जो मेले लगते हैं उनके बारे में पूछा गया था। दक्षिण भारत के जो मेले हैं प्रसिद्ध मेले, उनके बारे में पूछा गया था। तो हम ये सारे डिटेल में बाद में आपको वीडियो मिल जाएगा शाम तक, तो परेशान मत होइएगा। चैनल को केवल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नहीं किया अभी तक तो। और आगे हम बात करें तो नेशनल हाईवे से जुड़ा हुआ क्वेश्चन आज के पेपर में सीधा सीधा रखा था, तो नेशनल हाईवे वाली चीजें जरूर पढ़ के जाइएगा। N H two, N H four, N H six वाली जितनी चीजें हैं वो काफी इंपॉर्टेंट रही हैं। जीन पियाजे के सेंसरी मोटर स्टेज जो होती है वो किस उम्र के बच्चों में होती है, यानी शुरुआती स्टेज है जो कि सेंसरी मोटर जीरो से दो वर्ष की अवस्था, उसी को सेंसरी मोटर बोलते हैं। तो वही पूछ लिया आज के पेपर में कि सेंसरी मोटर की एज क्या होती है, तो जीरो से दो वर्ष हमने कई बार कराया है। वाइगोत्स्की का जेडपीडी आज के पेपर में सीधा सीधा आ गया। जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट के बारे में तो ये भी आप लोगों ने किया हुआ है, यानी वाइगोत्स्की से आज यहाँ से क्वेश्चन बना जो कि इंपॉर्टेंट रहा है। डिसलेक्सिया से जुड़ा हुआ क्वेश्चन आपको देखने को मिल गया। पठन अधिगम क्षमता है कह सकते हैं, बच्चे को पढ़ने में समस्या होती है, वहां से दिक्कत थी होती है जो, वो क्वेश्चन आपको यहाँ पे डिसलेक्सिया से जुड़ा हुआ मिल गया है। एक बात और याद रखिएगा, आपको अगर आप गूगल पे जाके exam crack dot O R G search कर लीजिएगा, एग्जाम क्रैक सर्च करेंगे तो आपको ये साइट दिख जाएगी। यहाँ पे सारे क्वेश्चन अपडेट होते रहते हैं, तो यहाँ पे जाके विजिट करते रहिए रेगुलर, सारे क्वेश्चन आपको वहां पे मिल जाएंगे, जिससे कि आपको कहीं और भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सारे के सारे वो क्वेश्चन जो पेपर में आए हुए हैं लगभग मिल ही जाते हैं सबके सब आपको एग्जाम क्रैक डॉट ओ आर जी में, तो जाके ज्वाइन करो। चलो आगे के क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर एडीएचडी का फुल फॉर्म पूछा गया था, तो कमेंट में मुझे बताओ कि एडीएचडी का फुल फॉर्म क्या होता है। आप सभी साथी एडीएचडी का फुल फॉर्म कमेंट में बताइएगा।
2005 एनसीएफ से दो प्रश्न पूछे गए थे आज के पेपर में फिर से, तो एनसीएफ 2005 के बारे में पढ़ के जाइएगा और बहुत ही आसान है एनसीएफ 2005, ज्यादा नहीं आपको पढ़ना है, केवल ये टैग वर्ड ही वहां से पूछे जाते हैं, इतना ध्यान रखिएगा। एनसीएफ 2005 में जो टैग वर्ड है वो सारे आपके काम कर जाएंगे, तो समस्या आपको नहीं होनी चाहिए। ग्रोथ एंड डेवलपमेंट से प्रश्न आज के पेपर में दिखा है, यानी वृद्धि एवं विकास से जुड़ा हुआ प्रश्न आपको दिख गया, तो ये आप जानते हैं वृद्धि और विकास, इसको जरूर आप पढ़ के जाइएगा। लैड का फुल फॉर्म पूछा गया था, जो कि आप लोग जानते ही हैं। लैड का full form language acquisition device की बात करते हैं, नॉम चॉम्स्की कहते हैं। इन्होंने नॉम चॉम्स्की ने बताया था कि जो एलईडी होती है, लैड होता है, ये बच्चे के पांच वर्ष की आयु तक क्या हो जाता है, पूर्ण रूप से विकसित हो जाता है, बच्चे में भाषा विकास में मदद करता है। तो ये एक यंत्र है लैड, जो कि नॉम चॉम्स्की कहते हैं, तो इसका पूरा नाम पूछ लिया गया था। सीसीई सतत एवं व्यापक मूल्यांकन से प्रश्न आज के पेपर में दिखा, जो कि काफी इंपॉर्टेंट था, तो इसको जरूर पढ़ के सभी लोग जाए। तो सीसीई सतत एवं व्यापक मूल्यांकन। असम के घर जो है बांस और बंबू वाले, वो उससे क्वेश्चन आ गया कि असम के घर किससे बनते हैं, तो मालूम है आप लोगों को बांस और बंबू से बनते हैं, उसका क्वेश्चन आज फिर रिपीट हुआ है। ये सारे क्वेश्चन आप पढ़ के जाइएगा। समावेशी शिक्षा से एक प्रश्न आज के पेपर में रखा था, तो याद रखिएगा समावेशी शिक्षा में ऐसी कक्षा को कहते हैं जिस कक्षा में सभी प्रकार के बालक एक ही छत के नीचे रहते हैं, उसको समावेशी कक्षा कहते हैं। जैसे बुद्धिमान, कमजोर और मूर्ख, मूढ़, किसी प्रकार का बालक यानी विकलांग, सभी प्रकार के बच्चों को एक ही छत के नीचे शिक्षा दी जाती है समावेशी कक्षा में। तो ये सारी चीजें। ट्रेन से जुड़ा हुआ प्रश्न गणित में आया था आज के, तो यानी कि जो चलने की दूरी होती है उसके बीच की डिस्टेंस पूछी गई थी, याद रखिएगा। वेन हिले से जुड़ा हुआ प्रश्न फिर आज दिखा था, वो आप लोग पढ़ के जाइएगा, ये काफी इंपॉर्टेंट है। तो उम्मीद है ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक वाला बटन दबा दीजिए, नहीं दबाया चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं डिटेल के साथ, हर एक पॉइंट के साथ, जो जो क्वेश्चन और मिलेंगे, जिससे कि आप लोग ये क्वेश्चन और आप लोगों के पास हो तो भेज सकते हैं हमें व्हाट्सएप ग्रुप में, जिसका लिंक हम कमेंट बॉक्स में पिन कर देंगे। वहां पे जो और क्वेश्चन आप लोगों के पास हो तो अगर भेज सकते हैं। तो चलिए वीडियो पसंद आया होगा, अगर पसंद आया है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे।